नमस्कार। मैं सबसे पहले बताना चाहूँ कि I am not a professional YouTuber, मैं एडवोकेट हूँ। और क्योंकि मैं जिस तरह से भ्रांति फैलाई जा रही थी यूट्यूब में, उल्टे सीधे थंबनेल्स लगा करके, टाइटल्स दे करके, बिल्कुल कानून से विरुद्ध बातें अधिकांश लोग कर रहे थे, इसलिए मुझे आना पड़ा है अपने मित्रों का, अपने लोगों का, अपने जनता का सही कानूनी ज्ञान बताने के लिए। वो फर्जी वाले नहीं कि दो सवाल पूछे और खर्चा खत्म, डीवी एक्ट पे खर्चा नहीं देना पड़ेगा, बीबी को मार दो, तीन सौ चार भी नहीं चलेगी, चार सौ अट्ठानवे नहीं चलेगी, ये फर्जी वाले आइटम है। कचहरी अलग है, जॉनी वो क्या कहते हैं, जॉनी भाई एल एल बी अलग है, ये सब अलग हैं, इसलिए उनको छोड़िए और हम लोग बात करते हैं कानून की। अब कानून देश का अलग है और ये फिल्में अलग होती हैं, चाहे जॉनी भाई हो चाहे मुन्ना भाई हो, वो अलग होती हैं। मैं कोई, मेरे पास कोई स्टैंड नहीं है, मेरे पास कोई, मैंने कोई स्टूडियो नहीं बना रखा, एक ऑर्डिनरी एडवोकेट की तरह मैं आपको बात कर रहा हूँ, क्योंकि बात शक्ल में नहीं होती, असली जो बात ताकत है वो बातों में होती है और कानून की बातों में। तो आज मैं बात कर रहा हूँ complaint केस के बारे में। complaint केस की जो प्रक्रिया चल रही है न्यायालयों में सन चौहत्तर से या उससे पहले भी, वो गलत चल रही है, बिल्कुल गलत चल रही है। और मैं दावा के साथ कह रहा हूँ एंड चुनौती दे रहा हूँ कि कोई आए, बड़े से बड़ा कानून आए, और मैं उसको साबित करूँगा कि जो अब तक चल रहा है प्रक्रिया वो पूरी गलत है। अब आप देखिए, अपराध की श्रेणी अलग अलग होती है, उनकी जो होती है अपराध कितना गंभीर है, गंभीरता भी अलग अलग होती है। तो थाने में दो तरह की एफ आई आर होती है, पता ही है, नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट और कॉग्निजेबल रिपोर्ट। जो जांच करेगी पुलिस वो कॉग्निजेबल जो संज्ञेय अपराध है उनमें जांच करेगी, असंज्ञेय अपराध में बगैर एसएसपी के, एसपी के ऑर्डर के या बगैर मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के जांच नहीं की जा सकती। हर एक को पता है, नई बात नहीं है। चार सौ छः में यूपी पुलिस रेगुलेशन एक्ट में चार सौ छः में पुलिस जांच नहीं करेगी, लेकिन कर रही है। उसमें भी लिखा है पुलिस रेगुलेशन एक्ट में भी चार सौ छः में जांच नहीं होगी बगैर एसपी का आदेश के, लेकिन की जा रही है, कोई बात नहीं। अब बात आती है complaint case. Complaint defined है टू डी में, section two D of C R P C में। Any complaint whether oral और in writing is a complaint. और 190 क्या है, 191 में कॉग्निजेंस लेता है मजिस्ट्रेट कंप्लेंट्स का। उसमें भी वर्ड जो है, जो है 200 में जो है वो कंप्लेंट है ओरल और इन राइटिंग। आज तक आपने किसी न्यायालय में सुना है कि ओरल कंप्लेंट का किसी मजिस्ट्रेट ने संज्ञान लिया हो? अपराध संज्ञेय हो या असंज्ञेय, कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल, complaint केस में मजिस्ट्रेट में सब में सुन सकता है, कॉग्निजेंस ले सकता है, इंक्वायरी कर सकता है।
ठीक से। तो आज तक कोई कंप्लेंट और अगर कोई आदमी गया कंप्लेंट करने के लिए, न्यायालय ने कहा क्षेत्राधिकार नहीं है तो बता देगा उस कोर्ट में जाके आपकी ओरल कंप्लेंट कीजिए। रिटर्न में तो वापस कर देगा वन दो सौ एक में कि भाई साहब ये थाना गलत लगा दिया आपने, ये इस जगह का थाना तो वो वाला है, ये अपराध वहाँ हुआ है, वहाँ भेज दीजिए। अब होता है 200 और 202 जिस पर मैं आना चाहता हूँ। 200 जो दफ़ा है उसमें वादी के बयान पुष्ट होते हैं जो उसी कंप्लेंट की बैक साइड लिखना ज़रूरी होता है, लिखे जाते हैं। और 200 में ही वो गवाह जो वादी के होते हैं, जो वादी लेके आया होता है, जो वादी एग्जामिन करना चाहता है अपनी तरफ से, वो 200 में होते हैं, ना कि 202 में जैसा चल रहा है। अगर उन बयानों से जो वादी के हैं उसके गवाहों के मजिस्ट्रेट संतुष्ट है, कोई अपराध बनता है, तो 204 में वो मुलजिम को तलब कर सकता है। लेकिन एक बार उसने अगर संज्ञान ले लिया वो 91 में, तो उसको खारिज नहीं कर सकता 200 के बाद, तलब कर सकता है 204 में, 203 में खारिज नहीं कर सकता। ये एक व्यवस्था है कानून की। और जहाँ तक एक complaint केस और होता है एनआई एक्ट में, उसमें समरी ट्रायल है, उसमें सीआरपीसी अप्लाई नहीं करती, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया है कि व्यवस्था दे दी है कि on the strength of affidavit of the complainant भी एक्यूज को तलब किया जा सकता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं बात करूँ दो सौ दो की, 200 होने के बाद या तो मजिस्ट्रेट तलब करेगा, लेकिन वो तब तलब नहीं करेगा, 202 ज़रूरी है अगर जो मुलजिम है वो मजिस्ट्रेट के न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर रहते हो या सेशन ट्रायल केस है, तो उसको 202 में इंक्वायरी करना ज़रूरी है। और इन दो स्थितियों में अगर एक्यूज्ड बाहर के हैं या सेशन ट्रायल केस है तो उनको न्यायालयों में गवाही लेनी पड़ेगी, उस पर पुलिस की जांच नहीं कर सकते। दूसरा विकल्प यह है कि 200 की दो की इंक्वायरी मजिस्ट्रेट खुद ना करे, थाने से या किसी अधिकारी से करा सकता है, ज़रूरी नहीं कि पुलिस वालों से कराए, वो किसी अधिकारी से करा सकता है, लेकिन उस अधिकारी को वो अधिकार प्राप्त होगा जांच में जो पुलिस वालों को होता है गिरफ्तारी के अलावा। यह कानून है बेसिक। होता क्या है कि मजिस्ट्रेट जो है वादी के लाए गए गवाहों को ही 200, वादी को 200 लिख लेते हैं, उसके गवाहों को 202 लिख लेते हैं और तलब कर लेते हैं या खारिज कर देते हैं। ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल कानून के विरुद्ध है। मजिस्ट्रेट को अपना निजी विवेक इस्तेमाल करना पड़ेगा। जो वादी गवाह लेके आया उसके अतिरिक्त जिन गवाहों या तो उसमें तलब कर ले उसके आधार पर, जो लगता है कि इस केस में मदद कर सकते हैं न्यायालय की निष्कर्ष पर, सही निष्कर्ष पर पहुंचने में, उन गवाहों को न्यायालय को आउट करना चाहिए, उन कागज़ों की जांच करानी चाहिए। अगर कोई कागज़ संदेहजनक है वो सी एफ एस से रिपोर्ट मंगाए इंक्वायरी में, अपने एग्जामिन कर दे सी एफ एस एल के अधिकारी को, हैंडराइटिंग एक्सपर्ट को बुला ले। जो वादी है उसके गवाहों को छोड़ के उन घटनास्थल के आसपास के गवाहों को जिससे लगता हो कि इनको मुकद इस अपराध के बारे में होने या ना होने की जानकारी है, उनको बुलाए न्यायालय, तब 202 की वास्तविकता है, तब इंक्वायरी है वो।
और जैसे 160 सीआरपीसी में पुलिस वाला जो होता है, आईओ जो होता है, वो हर उस व्यक्ति को बुला सक, बुलाना चाहिए जिसमें उसको लगता हो कि इसको इस मुकदमे के बारे, अपराध के बारे में कोई ना कोई जानकारी है, उसमें एक्यूज भी शामिल है 160 में। एक्यूज के बारे में 160 में आउट करके 161 में ले जाते हैं। ठीक? तो वैसे मजिस्ट्रेट चाहिए, अगर आवश्यकता पड़ती हो, अगर उसको शक है कि फर्जी है कि है तो he can call upon the accused person during inquiry also. आके का पूछे उनसे कि आपके खिलाफ ये अपराध है, आपको क्या कहना है। वो दो सौ दो होती है, सही प्रक्रिया वो है। अगर उनकी एलिबाई है, अगर फर्जी केस किया गया है, अगर वादी का नाम फर्जी है या वादी का आधार कार्ड फर्जी लगा दिया है उसने, मजिस्ट्रेट को क्या पता, या आईडी फर्जी दी है, एड्रेस फर्जी, कुछ भी दिया है, तो बेस्ट पर्सन कौन है? वो एक्यूज है। तो उसको दो सौ दो में आउट कीजिए, उसका बयान लीजिए। अगर किसी मोहल्ले में झगड़ा हुआ है तो वहाँ की सीसीटीवी फुटेज आउट कीजिए, गवाहों के और मुलजिमानों के सीडीआर कॉल डिटेल रिपोर्ट जो दो साल तक सुरक्षित रह सकती हैं, उनको आहूत कीजिए। डॉक्टर को, सप्लीमेंट्री रिपोर्ट वाले के डॉक्टर को, साइंटिस्ट को, फॉरेंसिक एक्सपर्ट को न्यायालय बुला, पता ही किसी न्यायालय ने बुलाया आज तक। लकीर के फकीर बने हुए हम लोग। एक ने एक बात दावा कर दिया, पहला बयान अब, अब कुछ दिन से हो रहा है कि मजिस्ट्रेट को लिखता है। बाकी 202 तो पता ही है कैसे लिखा जाता है। मजिस्ट्रेट साहब अंदर होते हैं लंच टाइम में, वकील साहब गए, गवाह को ले गए, वकील साहब बोलते रहे और गवाह वो पेशकार या टाइपिस्ट लिखता रहा। ये हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, जो नहीं होना चाहिए। मेरा मानना ये है कि 200 complaint केस का सबसे मिसयूज अदालतें कर रही हैं। 202 में इंक्वायरी नहीं कर रही हैं। They never want to go into the depth of the case. इसलिए के के मैथ्यू आया था, पता नहीं क्यों ओवररूल कर दिया गया, कि ऑब्जेक्शंस का था उसमें, तलबी के बाद ऑब्जेक्शन होंगे बाद में, पता नहीं क्यों ओवररूल कर दिया। कहाँ देगा डिफेंस आदमी जिसको सुना ही नहीं गया है। इन्हें पुलिस इन्वेस्टिगेशन, एक मुलजिम अपनी सफाई दे सकता है, अपना पक्ष प्रस्तुत कर सकता है, complaint केस में कब वक्त है 202 में, लेकिन अदालतें उसका इस्तेमाल नहीं कर रही हैं। के के मैथ्यूज वाली रूलिंग बहुत अच्छी थी, वो होनी चाहिए। ऑब्जेक्शन फाइल किए जाने चाहिए पहले, अगर 204 में आउट किया है उसका निर्णय करने के बाद एक्यूज को कोर्ट में बुलाना चाहिए, ये मैं फिर कह रहा हूँ। या और अगर बुला लिया है पहले मजिस्ट्रेट ने, पूरी इंक्वायरी की, इंक्वायरी जिसे कहते हैं, वो नहीं 202 और 200 वही वादी वही गवाह लिख के छुट्टी किया बुला लिया, वो नहीं है। निजी विवेक का इस्तेमाल किया है।
एक्सपर्ट्स बुलाए हैं, आसपास के गवाह बुलाए हैं, मुलजिम तक को बुलाया है, उससे उससे उसके डिफेंस पूछिए, उसके बाद अगर ओथ किया है तो मैथ्यूज लागू नहीं होगी, अदरवाइज मैथ्यूज लागू होगी। अगर आपको पसंद आया है सुनिए, मैं जब जो बात कहता हूँ अपने सैंतालीस साल के ज्ञान से कहता हूँ, आप सुनिए, अच्छी लगे लाइक कीजिए, नहीं लगे डिसलाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ट्रॉल कीजिए। मैं गलत हो सकता हूँ, मैं भी इंसान हूँ कोई। I am not author of any law, I am not a god, मेरे भी ज्ञान गलत हो सकता है। आइए बताइए, बहस करें, कमेंट डालिए, जवाब लीजिए, मुझे दुरुस्त कीजिए अगर आपको लगता है मैं गलत हूँ तो बहुत बढ़िया रहेगा। और व्यू कीजिए, जानने की कोशिश कीजिए, हमें सिखाइए अगर मैं गलत हूँ तो। और सब्सक्राइब कीजिए, तभी तो देखेंगे, तभी आप सब्सक्राइब करके आपको नोटिफिकेशन जाएगा, आप देखेंगे। आइए ज्ञानवर्धन करें, कानून का असली पहलू जानें, और अगर मुझे असली पहलू नहीं है ज्ञान तो आप बताइए। धन्यवाद, नमस्कार, good night. Wish you a very very happy Diwali week.